बिहार के मुजफ्फरपुर के मोतीझील स्थित तनिष्क ज्वेलरी शोरूम में शातिर ठगों ने नकली सोने की चेन देकर एक लाख चौंतीस हजार कीमत की असली सोने की चेन उड़ा ली। दरअसल ग्राहक बनकर दो ठगों ने ज्वेलरी शॉप के काउंटर पर काफी देर तक सोने की चेन देखते रहे और मौका लगते ही नकली सोने की चेन रखकर असली सोने की चेन ले उड़े। असली सोने की चेन गायब करने की घटना 28 फरवरी की है और शोरूम के लोगों को जब इसकी जानकारी हुई तब स्टॉक मिलाया गया और जब नकली सोने की चेन दिखा तो स्टाफ की हालत खराब हो गई। फिर सीसीटीवी खंगाला गया तो हकीकत सामने आई कि ठगों ने कैसे सोने की चेन पर हाथ साफ कर दिया। सोने की चेन को बदलने की जानकारी होते ही शोरूम के मैनेजर ने मुजफ्फरपुर के टाउन थाना में अज्ञात ठगों के बारे में मामला दर्ज कराया। इस ठगी की इस सीसीटीवी को देखिए कि कैसे शातिर ठगों ने असली के बदले नकली सोने के चेन उड़ा ली। टाउन थाना में मामला दर्ज होने के बाद पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज के आधार पर ठगों को तलाशने में जुट गई है। सीसीटीवी से संदिग्ध की पहचान करने की कोशिश की जा रही है। थाने को दिए आवेदन में शोरूम के मैनेजर विजय ने बताया कि 28 फरवरी के शाम पांच बजकर पैंतीस मिनट पर ज्वेलरी शोरूम में दो पुरुष आए, काउंटर पर आभूषण देखने लगे और इसी क्रम में पच्चीस पॉइंट दो सौ अंठावन ग्राम की सोने की चेन बदल ली। झांसा देने के लिए नकली चेन को काउंटर पर रख दिया गया। असली चेन की कीमत एक लाख चौंतीस हजार रुपए है। और इस पूरे वारदात को जब सीसीटीवी में देखा गया तब लगा कि ठग कितने शातिर थे।
कितने बारीकी से उन्होंने असली की जगह नकली सोने की चेन रख दी। काउंटर गर्ल समझ भी नहीं पाई और नकली सोने की चेन शोकेस में रख दिया। जब स्टॉक का मिलान हुआ तब इसका पता चला कि ये जो चेन शोकेस में रखा हुआ है वो नकली है और ठगों ने असली सोने की चेन उड़ा ली है। इस सीसीटीवी को देखते ही तनिष्का ज्वेलरी शॉप में हंगामा मच गया था। हालाँकि पुलिस इसी सीसीटीवी के सहारे ठगों तक पहुँचने की कोशिश में है, उनकी हुलिया समझने की कोशिश कर रही है और तब ये शातिर पकड़े जा सकते हैं। हालाँकि इस पूरे मामले का जो सीसीटीवी सामने आया है उसे ज्वेलरी शॉप वालों ने टाउन थाने को उपलब्ध भी कराया है। पुलिस अब टेक्निकल सर्विलांस के जरिए ठगों को तलाश करने में जुटी है ताकि यह पता चल सके कि इन ठगों ने कितने दिनों तक पहले रेकी किया और फिर कैसे एक लाख चौंतीस हजार के सोने की चेन बदल ली। पुलिस यह भी तलाश कर रही है कि क्या इससे पहले भी इन शातिर ठगों ने इस ज्वेलरी शॉप पर हाथ साफ किया है। लेकिन मुजफ्फरपुर की इस घटना से बाकी ज्वेलरी शॉप वालों को भी सबक लेनी चाहिए। जब भी किसी ग्राहक को आभूषण दिखाए जाएं तो उस दौरान उनकी निगाह भी होनी चाहिए कि कहीं यह ग्राहक के वेश में लुटेरे तो नहीं है। बहरहाल इस पूरे मामले को लेकर के टाउन थाना सक्रिय है और इस कोशिश में जुटी है कि सीसीटीवी के जरिए शातिर ठगों तक पहुंचा जाए और उनकी गिरफ्तारी के बाद इस पूरे मामले को खुलासा किया जाए। खुलासा के लिए मुजफ्फरपुर से संजीव कुमार की ये खास रिपोर्ट।
Audio Jungle.